वैसे तो गवर्नर साहब बहुत डायरेक्शनली कुछ कहे इसके चांसेस भी कम है क्योंकि पिछली पॉलिसी से लेकर इस पॉलिसी के बीच में बहुत कुछ बदला नहीं है।
जी।
अगर थोड़ा बहुत कच्चा तेल ऊपर आया भी तो वापस नीचे आ गया।
राइट सर।
कमोडिटीज़ के दाम नीचे आते हुए दिखे तो अगर आपको Inflation का डर है तो Inflation के डर के लिहाज से भी इतना कुछ खराब नहीं हुआ जिससे आपको लगे कि भाई आ, मुझे खराब ही बोलना है कि महंगाई काबू में नहीं है। अच्छा खाने पीने की चीज़ों के दाम भी थोड़े बहुत कंट्रोल में ही आते हुए दिखे हैं। सो I think inflation को लेकर बहुत ज़्यादा डरने वाली चीज़ तो गवर्नर साहब के दिमाग में नहीं होगी। हाँ ये जरूर कह सकते हैं कि अनसर्टेनिटी बहुत है और वो है भी, अनिश्चितता बहुत है। अचानक से आप 20 डॉलर कच्चे तेल के दाम नीचे से बढ़ जाते हैं, वापस 10 डॉलर घटने में दो दिन लगाते हैं। वही हाल थोड़ा बहुत कमोडिटीज़ का दूसरा भी है। खाने पीने की चीज़ें ग्लोबली भी थोड़ी स्टेबल होती हुई दिखी है, जो अनाप शनाप दाम बढ़ रहे थे अब रुक गए। सो I think governor साहब की तरफ से पॉलिसी म्यूटेड पॉलिसी तो न्यूट्रल रहेगी और जो कमेंट्री है वो भी मेरे ख्याल से न्यूट्रल म्यूटेड कमेंट्री होनी चाहिए, wait and watch kind of commentary. अब लेकिन इसके विपरीत अगर गवर्नर साहब थोड़े से कॉन्फिडेंट हो जाते हैं और ये बोले कि नहीं नहीं महंगाई को लेकर हमने जो भी प्रयास किए उसका असर आ रहा है, ब्याज दरें जो अभी हमने स्टेबल रखी है उसका असर आ रहा है, तो ये थोड़ा अच्छा हो जाएगा, लेकिन इसकी संभावना कम है।
कम है।
डराएंगे, संभावना तो कम है, लेकिन डराए ना डराए, चेताए, देखिए वो है ना, एक चिंता जताना, एक चेतावनी देना और एक डराना, तीनों शब्दों में फर्क है।
फर्क है जी,
तो चिंता तो जताएंगे, उतना तो हमको मान के चलना है। चेतावनी दे सकते हैं, हाँ दे सकते हैं, बोले मेरी प्रॉब्लम नहीं है, बाहर की है, ग्लोबल, इसलिए थोड़ा सावधान रहना। डराएंगे कि नहीं भाई ये देखो हाल ऐसा है कि जिस तरह का माहौल होता हुआ दिख रहा है, हमें लगता है कि कुछ ना कुछ और ज़्यादा करना पड़ेगा, मुझे नहीं लगता ऐसा कहेंगे।
नहीं लगता ऐसा।
हाँ, सो I think policy थोड़ी सी न्यूट्रल सी रहनी चाहिए, कमेंट्री भी न्यूट्रल सी रहनी चाहिए। मेरे ख्याल से अगर आप मुझे पूछे, आ, मैं गवर्नर होता तो मैं इस बार की पॉलिसी को चाय समोसे वाली पॉलिसी रखता कि आओ बेटा मीठो खा, गपशप लगाओ, भाई कुछ बदला नहीं लाइफ में ज़्यादा, न कुछ खराब हो रहा है, खराब तो कुछ नहीं, ना कुछ बहुत अच्छा होता दिख रहा है, वेट एंड वॉच।
<laughs> आओ मिलो जाओ, थोड़ी बात करते हैं। जी,
और ऐसा कौन सा जरूरी है, no policy is also policy, है ना।
या हो सकता है
मतलब ऐसा तो है नहीं कि मतलब आ, मुझे कुछ ना कुछ करना ही है। पॉलिसी के बाद कुछ कुछ अनाउंसमेंट हो सकते हैं, जैसे कि उन्होंने जो लिक्विडिटी वाला जो धीरे धीरे फेज आउट करने की बात की थी वो होगा।
जी, लेफ्ट किया था
एक और चीज़ है जो लंबे समय से, काफ़ी समय से बातचीत चल रही है दबे जबान से, और वो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ होगी इस पॉलिसी में मेरे लिए देखने के लायक कि देखिए क्या हो रहा है। अब इस क्वार्टर के भी अपडेट देख रहे हैं बैंक्स के, गजब की ग्रोथ आ रही है, लोन ग्रोथ भी मजबूत है, डिपॉजिट ग्रोथ भी मजबूत है। तो एक तरफ आप कह सकते हैं भाई इकोनॉमी बूम कर रही है तो पैसे भी आ रहे हैं, डिपॉजिट ग्रोथ है, पैसे हैं तभी तो बैंक में जमा करा रहे हैं लोग, ठीक है, और सामने लोन ग्रोथ भी आ रही है।
जी,
लेकिन आरबीआई को कहीं कहीं दिमाग में पीछे चिंता है, चिंता इस बात की कि देखो कंपनियां लोन ले, प्लांट लगाए, बिजनेस करे, अच्छी बात है, लेकिन कंज्यूमर लोन जरूरत से ज्यादा बढ़ना ठीक नहीं।
हम्म,
अब कंज्यूमर लोन में भी क्या है, एक तो घर वाला लोन हो गया, चलो वो ठीक है, फिर भी चलो वहां सामने आपकी एसेट बन रही है। बाकी लोन, कार वाले लोन डेप्रिशिएटिंग है, है ना, Personal Loan क्रेडिट कार्ड भगवान मालिक है, अच्छी इकोनॉमी चल रही तब तक ठीक है, जिस दिन झटका लगा उस दिन डिफॉल्ट।
हम्म, करेक्ट,
तो ये जो Personal Loan वाली जो और non productive kind of loan की जो ग्रोथ है, जिसकी वजह से छोटे छोटे बैंक्स है ना, इनकी जो ग्रोथ मजबूत दिख रही ना, गवर्नर साहब को वो चिंता तो है।
हम्म तेजी में बिल्कुल।
हाँ हंड्रेड परसेंट चिंता तो है। अब वो बताएंगे नहीं बताएंगे, ऐसे एकदम रहेंगे वो पता नहीं, चिंता है उनको कि ये वाली ग्रोथ नहीं चाहिए। ग्रोथ कौन सी चाहिए? कंपनियां कर्ज ले, इंडस्ट्री लगाए, बिजनेस करे, कैपेक्स करे, निवेश करे, वो वाली चाहिए।
जी। कैपेक्स आए।
सो कहीं ना कहीं Personal Loans की जो ग्रोथ हो रही है उसको लेकर जैसे रिस्क वेटेड एवरेज जो आपको लेना पड़ता है प्रोविजनिंग, डब्ल्यू आर डब्ल्यू ए जो बोलते हैं, रिस्क वेटेड एवरेज जो आपको प्रोविजनिंग करनी है वो 25 बेसिस पॉइंट की है, क्या उसको 50 बेसिस पॉइंट कर सकते हैं?
हम्म ये इंटरेस्टिंग
और वो प्रोविजनिंग बढ़ा दी तो फिर सीधा सीधा बैंक्स को प्रोविजनिंग बढ़ानी पड़ेगी, बैंक्स को प्रोविजनिंग बढ़ानी पड़ेगी तो फिर सीधा सीधा आपके लिए ये हो जाता है कि आपका प्रॉफिट एक से डेढ़ दो परसेंट सालाना बैंक का प्रॉफिट कम होगा। प्रॉफिट कम होगा तो naturally EPS valuation P multiple थोड़े थोड़े फर्क पड़ेगा। सो एक वो चिंता गवर्नर साहब की, और वो तो क्या हमारी अपनी है, कोई बाहर की दुनिया की तो है नहीं, ठीक है। और बॉन्ड जो भी बैंक्स रखते हैं, चाहे वो ट्रेडिंग के लिए हाथ से रखे हो या पोर्टफोलियो में मैच्योरिटी के लिए हाथ से रखे हो, उस पर किसी तरह की प्रोविजनिंग वगैरह का कोई बदलाव हो तो वो देखने वाली बात है। खैर वो उतना फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरी नज़र इस चीज़ के कि पॉलिसी के डायरेक्शन के बाहर जो इकोनॉमी में ज़बरदस्त ग्रोथ दिख रही है, गवर्नर साहब को उस ग्रोथ के नीचे पीछे सब कुछ ठीक दिख रहा है, कंफर्टेबल है या नहीं? भाई देखो ग्रो तो करना चाहिए, वो होता है ना कि भाई आप ग्रो करो लेकिन लिमिट से करो, है ना।
लिमिट से करो।
ज़्यादा तेज भागोगे तो गिरने का डर है, आराम से अपनी स्पीड से चलो तो ज़्यादा बढ़िया है ना। तो वो गवर्नर साहब वो जरूर चाहेंगे कि भाई एक्सप्रेस वे पे ऐसा दौड़ाओ मत, एक्सप्रेस वे पे भी लिमिट का रेस्ट्रिक्शन होता है, ठीक है। इकोनॉमी बढ़िया चल रही है, सब कुछ बढ़िया है, भागो दौड़ो, लेकिन कितना, मतलब वहां पे भी लिखा है अस्सी सौ से ऊपर मत जाओ, है ना। आप 120 चले जाओ, 150 160 जा रहे हो तो फिर तो तकलीफ है ना। सो I think कहीं ना कहीं दीप उसको लेके गवर्नर साहब क्या कहते हैं करते हैं, चिंता बताते हैं, मेरी नज़र वहां है।
समझ गया।
बाकी ठीक है, बाकी मुझे नहीं लगता कि this should be no policy kind of policy, जहाँ न उनको स्टैंड में बदलाव करना है, न दरों में बदलाव करना है, न महंगाई के और जीडीपी के टारगेट में बदलाव करना है। I don't think, और करेंगे अभी तो पाँच दस बेसिस पॉइंट इधर उधर कर लिया कर लिया for for the sake of change, otherwise कोई चेंज होगा नहीं।
थोड़ा सा
बाकी बढ़िया पॉलिसी गवर्नर साहब देने चाहिए, ये मेरा मानना है।
इंटरेस्टिंग बट ये इंटरेस्टिंग चीज़ आपने सिखाई सर कि शायद यहाँ पर भी नज़र रह सकती है।
हाँ, क्योंकि हाँ आउट ऑफ सिलेबस है, क्योंकि क्या हो ही रहा है ना, आप देखो ना Personal Loans की ग्रोथ कितनी जबरदस्त हो रही है।
आउट ऑफ सिलेबस अगर कुछ आ सकता है तो ये दिख रहा है सर हाँ। बिल्कुल वो एक फैक्टर
वो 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 है ना, अब आप सिंपल सी चीज़ है ना, अगर आपने घर बनाने के लिए लोन लिया है, ठीक है ना, या घर खरीदने के लिए लोन लिया है, तो आपको उसके सामने है ना जितना लोन लिया सामने एक घर खड़ा हो गया, आपकी एसेट है। कार के लिए आपने समझो दस लाख की का लोन आपने कार के लिए लिया, जैसे कार आप घर पे लेके आए पहले दिन तो पंद्रह परसेंट बीस परसेंट तो वैल्यू ऐसे ही कम हो जाती है फर्स्ट रजिस्ट्रेशन में, फिर डेप्रिसिएशन पांच साल बेचे तो बाद में चार लाख तीन लाख रुपए आते हैं, ठीक है।
वैल्यू कम। एग्जैक्टली यस सर
सो ये जो लोन है या क्रेडिट कार्ड पे आप पैंतालीस दिन बाद दूंगा, समझ रहे हैं आप। Personal Loan आजकल आपका क्रेडिट स्कोर भाई साहब वो आपकी सैलरी स्लिप देख के लोन दे देते हैं, क्या पता आपको नोटिस पीरियड पे चल रहा है, आदमी को निकाला हुआ है <laughs> है ना, ले इसीलिए रहा है कि एक महीने बाद मेरा थैंक यू होने वाला है, है ना, मैं तो चल रहा हूँ नोटिस पे।
हो सकता है बिल्कुल। एग्जैक्टली
सो ये सारे जो लोन बढ़ रहे हैं ना, ये दिक्कत की बात हो सकती है।
ये बात हो
और होता क्या है, और सबका क्या है, आप और मैं कोई भी एसेट कब खरीदते हैं, या कोई जब हमें फ्यूचर को लगा, अब मैं अगर कार पे ती, तीन साल का ले लोन लेता हूँ या घर पे पंद्रह से बीस साल का लोन लेता हूँ तो मैं कब लेता हूँ, जब मुझे आगे तीन साल की विजिबिलिटी दिख रही मेरी कमाई की, या मुझे पंद्रह बीस साल का मुझे लगता है कि मैं इतना लंबा चलूंगा कमाऊंगा, तब तो मैं इतना लोन लेता हूँ ना।
जी।
और बढ़ती हुई इकोनॉमी में कॉन्फिडेंस सबका बढ़ जाता है कि मेरी तो नौकरी भी बढ़ेगी, इंक्रीमेंट भी होगा, है ना, और मैं तो और ज़्यादा कमाऊंगा।
हम्म।
कहाँ एकदम यू टर्न आ जाए एकदम से आपकी लाइफ में, वो पता नहीं। तो वो वाले लोन से लिमिट में चलने चाहिए, ये बात है।
अंडरस्टूड।